इंडियन आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करना एज एन ऑफिसर या फिर upsc का सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन देकर एक सिविल सर्वेंट बनना, दोनों में से कौन सी चीज बेहतर है? एक ऐसा क्वेश्चन है जो बहुत सारे युवाओं के मन में आता है और एक सवाल उठता है कि दोनों में से किस करियर को ऑप्ट करना चाहिए, किस करियर के अंदर बेहतर अपॉर्चुनिटी है। आज हम इसी बारे में बात करेंगे। मैं हूं प्रथमेश रंजनी और मैं आप सभी का Defence Wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सिविल सर्विस एग्जामिनेशन एक ऐसा एग्जामिनेशन जिसे देकर आप एक अच्छे सिविल सर्वेंट बन सकते हैं। आप ias ज्वाइन कर सकते हैं, ips ज्वाइन कर सकते हैं, आईआरएस ज्वाइन कर सकते हैं। और दूसरी तरफ है Indian arm forces. Indian arm forces के अंदर अधिकारी बनने के लिए भी वेरियस एग्जामिनेशंस होते हैं। इन एग्जामिनेशंस को दे के आपको एसएसबी क्रैक करना होता है रिटर्न के बाद, और उसके बाद आप भारतीय सेना के अंदर अधिकारी बन सकते हैं। अब दोनों में से बेहतर क्या है? देखिए, इस बात को समझने के लिए हमें दोनों के डिफरेंट डिफरेंट प्रोस्पेक्टिव्स को समझना होगा, क्योंकि दोनों ही सर्विसेज के अंदर कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो कई मायने में एक दूसरे से ऊपर हैं और कई मायने में एक दूसरे से नीचे भी हैं। आज हम इन्हीं सारे पॉइंट्स को समझेंगे। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि इन दोनों ही सर्विसेज के अंदर आप देश की सेवा ही कर रहे हैं। एक सिविल सर्वेंट के तौर पर आप देश की आंतरिक रूप से सेवा करते हैं, देश को डेवलप करने में, देश से क्राइम को खत्म करने में आप अपना योगदान देते हैं। वहीं दूसरी तरफ इंडियन आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करके आप फ्रंट के ऊपर देश की बॉर्डर पे देश की सरहदों की सुरक्षा करते हैं और दुश्मनों से देश को बचाते हैं। अब दोनों ही सर्विसेज की बात की जाए उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप इस पिक्चर को देखिए। एक तरफ है हमारे एनएसए मतलब national security adviser Ajit Doval, और दूसरी तरफ है हमारे cds मतलब चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। आप इन दोनों को ही देखिए, इन दोनों ने ही अपनी देश की सेवा में योगदान दिया है और अपना जीवन को देश की सेवा में समर्पित कर दिया है। आप किसी भी मायने में दोनों का कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं। एक तरफ जहां पर अजीत डोभाल जी की बात की जाए, ये एक एक्स ips अधिकारी है, मतलब एक सिविल सर्वेंट रहे हैं और सर्जिकल स्ट्राइक से लेके आज देश के एनएसए हैं, मतलब नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। देश की सिक्योरिटी को लेकर सारी एडवाइस यही देते हैं। सिक्योरिटी के मुद्दे पर इनकी राय बहुत ज्यादा अहम होती है। पिछले कुछ सालों में आप देखेंगे कि इंडिया की डिप्लोमेसी के अंदर भी इंडिया की सिक्योरिटी को मजबूत करने में इनका बहुत बड़ा योगदान है। फिर चाहे सर्जिकल स्ट्राइक की बात ही क्यों ना हो, यही वो व्यक्ति थे जिन्होंने कहा था कि अब हमें आगे से भी हमला करना होगा अपने देश की सुरक्षा के लिए। दूसरी तरफ अगर बात की जाए, ये हमारे cds, chief of defence staff, जो कि डिफेंस स्टाफ के चीफ हैं। आप इनका भी योगदान कम नहीं समझ सकते हैं, क्योंकि आर्म फोर्सेस के अंदर जो भी व्यक्ति जाता है, चाहे वो अधिकारी हो या सोल्जर हो, वो अपनी जान से बढ़ के अपने देश को रखता है। तो दोनों का योगदान कंपैरिजन करना बहुत मुश्किल है। अब ये डिसाइड करना इसीलिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि कौन सी सर्विसेज ज्यादा बेहतर है। अब हम कुछ प्रोस्पेक्टिव से बात करें, कुछ करियर अपॉर्चुनिटीज के हिसाब से बात करें, तो सबसे पहला पॉइंट ये आता है कि किस सर्विस को ज्वाइन करना कंपैरेटिवली इजी है। सबसे पहले हम बात करते हैं इंडियन आर्म फोर्सेस की। देखिए, इंडियन आर्म फोर्सेस की बात की जाए तो एक अधिकारी बनने के लिए आपके पास दो सबसे बड़े एग्जामिनेशंस होते हैं। सबसे पहले मैं इन दो एग्जामिनेशंस की बात करूंगा। पहला होता है nda, जो कि है नेशनल डिफेंस एकेडमी का एग्जाम, जो कि upsc कंडक्ट करता है। साल में दो बार एग्जाम होता है और किसी भी स्ट्रीम का बच्चा, चाहे वो मैथ्स बैकग्राउंड का हो, साइंस का हो या कॉमर्स बैकग्राउंड का हो या इवन आर्ट्स का ही क्यों ना हो, वो nda को ज्वाइन कर सकता है। आप आफ्टर 12th ज्वाइन कर सकते हैं। के बाद आप तीन साल की ट्रेनिंग nda में करते हैं, उसके बाद अपनी अपनी रिस्पेक्टिव अकेडमीज के अंदर जाते हैं। जैसे अगर आप इंडियन आर्मी के अंदर जाना चाहते हो, आप आईएमए के अंदर ट्रेनिंग करते हैं, Indian military academy, Indian naval academy navy के लिए और एयरफोर्स अकेडमी एयरफोर्स के लिए। इसके बाद जो दूसरा एग्जाम होता है ग्रेजुएशन लेवल के ऊपर इंडियन आर्म फोर्सेस को एज एन ऑफिसर ज्वाइन करने के लिए, वो बहुत ही फेमस एग्जाम है, वो है cds, कंबाइंड Defence सर्विसेज। इस एग्जामिनेशन के थ्रू आप तीनों ही ब्रांचेस के अंदर जा सकते हैं। यहां पर आपकी तीन साल की, आपका ये कह सकते हैं कि तीन साल आपको nda में नहीं बिताने होते हैं, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। ग्रेजुएशन के बाद आप इंडियन आर्म फोर्सेस को ज्वाइन कर सकते हैं cds के थ्रू। ये दो तरीके मेजर होते हैं। इसके अलावा भी वेरियस एग्जामिनेशंस होते हैं, जैसे एएफसीएटी मतलब एफकैट इसमें काफी फेमस है एयरफोर्स के लिए, एयरफोर्स कॉमन एडमिशन टेस्ट, इसके थ्रू भी आप इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। बट यहां पर एक चीज होती है कि सिर्फ रिटर्न से यहां काम नहीं चलता है। भले ही ये सारे एग्जामिनेशंस वन डे एग्जामिनेशन है, मतलब एक दिन के एग्जामिनेशन होते हैं, पर यहां पर सिर्फ रिटर्न से काम नहीं चलता है। यहां पर जो सबसे बड़ा फेस होता है, सबसे बड़ा हर्डल होता है, होता है एसएसबी। एसएसबी इंटरव्यू, जो कि पांच दिनों का एक इंटरव्यू प्रोसेस है, जो कि दुनिया के सबसे टफ इंटरव्यू प्रोसेसेस में से एक माना जाता है, जहां पर ये चेक किया जाता है कि आपके अंदर वो ऑफिसर्स लाइक क्वालिटी है भी या नहीं, जो कि एक सैन्य अधिकारी बनने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि सैन्य अधिकारी बनने के बाद आपकी लाइफ बहुत ज्यादा चैलेंजिंग होने वाली है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें सिविल सर्विसेज की, तो सिविल सर्विसेज को एज एन ऑफिसर ही आप ज्वाइन करते हैं और इसे ज्वाइन करने के लिए एक बहुत ही फेमस एग्जाम है सीएसई, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन, जिसे यूपीए की एससी के नाम से भी जान लिया जाता है। हालांकि upsc एक बोर्ड है जो इस एग्जामिनेशन को कंडक्ट करता है। nda का एग्जामिनेशन, cds का एग्जामिनेशन भी upsc कंडक्ट करता है। अब upsc का जो सीएससी, सीएसई एग्जामिनेशन है, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन, वो साल में एक बार होता है। इस एग्जामिनेशन में सबसे पहले आप प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन देते हैं, प्रीलिम्स के बाद आप मेंस के लिए अपीयर होते हैं, मेंस के बाद आप इंटरव्यू देते हैं और उसके बाद आप अपनी अपनी, अपनी अकेडमीज के अंदर जाते हैं, अपने अपने कैडर के अंदर जाते हैं और एज एन सिविल सर्वेंट आप जॉब को ज्वाइन कर लेते हैं। यहां पर सिर्फ एक ही एग्जाम है, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन, जिसके लिए आपका ग्रेजुएट होना कंपल्सेशन है। यहां पर आपको पढ़ना बहुत पड़ता है, ये एक मेजर डिफरेंस हो जाता है, क्योंकि यहां पर दो चरण है जो कि काफी मुश्किल है। पहला प्रीलिम्स, प्रीलिम्स भी अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है।
प्रीलिम्स के बाद मेंस एग्जामिनेशन आप देते हैं, जो कि अपने आप में एक चैलेंज है। इसके अंदर आपके ऑप्शनल के पेपर्स भी होते हैं और एक बड़ा मेजर चैलेंज होता है, उसके बाद आप इंटरव्यू के लिए अपीयर करते हैं। पर यहाँ एक अच्छी बात यह होती है कि एसएसबी जैसा कोई हर्डल सिविल सर्विसेज के अंदर नहीं होता है। यहाँ पर कोई पाँच दिन का इंटरव्यू प्रोसेस नहीं होता है। यहाँ पर आपकी जो पर्सनालिटी है वो अलग तरीके से चेक की जाती है। यहाँ पर आपके अंदर ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज को चेक किया जाता है। तो दोनों में यहाँ पर काफी मेजर डिफरेंस है। तो ये तरीका होता है जिसके थ्रू आप इन दोनों सर्विसेज को ज्वाइन कर सकते हैं। अब ज्यादा मुश्किल कौन सा है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा। एक तरफ है आपका nda, cds, जहां पर एग्जामिनेशन तो एक ही दिन का हो रहा है, बट उसके बाद जो इंपॉर्टेंट फेस होता है वो होता है एसएसबी, जिसको बहुत सारे कैंडिडेट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स क्रैक नहीं कर पाते हैं। दूसरी तरफ है आपका सिविल सर्विस एग्जामिनेशन, जिसका प्रीलिम्स ही क्रैक कर लेना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि ऑल इंडिया लेवल के ऊपर एग्जामिनेशन होता है, बहुत कम वैकेंसीज होती है और इसके अंदर रैंक लेकर आना और ias बनना, ips बनना बहुत बड़ी बात होती है। आपके विचार क्या है कि इसके अंदर कौन सा एग्जामिनेशन टफ है और कौन सा एग्जामिनेशन ज्यादा बेटर है, ज्यादा मुश्किल भी हो जाता है। दूसरे पर्सपेक्टिव की बात करें ट्रेनिंग की, ट्रेनिंग कैसे होती है। सबसे पहले बात करेंगे हम इंडियन आर्म फोर्सेस की। इंडियन आर्म फोर्सेस के अंदर आप चाहे nda की बात करें, cds की बात करें, आप आईएमए ज्वाइन कर रहे हैं, आईएनए ज्वाइन कर रहे हैं, आपकी जो ट्रेनिंग है वो बहुत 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 ज्यादा कठोर होती है, क्योंकि आपको शारीरिक तौर पर भी बहुत मजबूत होना पड़ता है आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करने के लिए। एक सैन्य अधिकारी का सिर्फ दिमागी रूप से, अ, सफल होना जरूरी नहीं होता है, शारीरिक रूप से भी उसका मजबूत होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। इसीलिए यहाँ की ट्रेनिंग अकेडमीज के अंदर आपकी ट्रेनिंग बहुत ज्यादा टफ होती है। आपको कन्वर्ट किया जाता है बॉय टू मैन में, आपके मानसिक विकास के साथ साथ आपका शारीरिक विकास भी किया जाता है। मतलब ओवरऑल ट्रेनिंग के मामले में अगर मैं फिजिकल ट्रेनिंग की बात करूं तो आर्म फोर्सेस की ट्रेनिंग बहुत बहुत डिफिकल्ट होती है। आप सभी जानते हैं आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करना कोई आसान बात नहीं होती है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें सिविल सर्वेंट्स की ट्रेनिंग की, ये ips ट्रेनिंग की मैं बात कर रहा हूं, इंडियन पुलिस सर्विसेज की ट्रेनिंग की बात की जाए, हालांकि अलग-अलग जो भी डिपार्टमेंट्स होते हैं, ias का डिपार्टमेंट है, ips है, आईआरएस है, उनकी ट्रेनिंग अलग-अलग होती है। बट अगर कंपेयर किया जाए तो कंपैरेटिवली इनकी ट्रेनिंग थोड़ी ईजी होती है इंडियन आर्म फोर्सेस से, बिकॉज <clears throat> इंडियन आर्म फोर्सेस के अंदर आपको हर समय ट्रेंड होना पड़ता है, हर बार कोई नया कोर्स करना पड़ता है, कोई रिफ्रेशमेंट कोर्स आता है, आपको कई कई सारे कोर्स लगातार करने पड़ते हैं, मतलब आपका सीखना कभी भी कम नहीं होता है। पर यहां पर आपकी ट्रेनिंग होती है, ट्रेनिंग ईजी होती है, बहुत ज्यादा फिजिकल ट्रेनिंग नहीं होती है। तो ट्रेनिंग के मामले में यहां पर इंडियन आर्म फोर्सेस की ट्रेनिंग जो है वो काफी टफ होती है और ये काफी हाई भी होती है, ये आपको कन्वर्ट कर देती है। अगर मैं यहां पर बोलूं तो ऑलरेडी ग्रेजुएट लोग होते हैं, मैच्योर होते हैं, ट्रेनिंग होती है यहां पर, बट यहां पर चीजें थोड़ी सी ईजी हो जाती हैं। के बाद जो तीसरा पॉइंट और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रमोशंस कहां पर जल्दी होते हैं, प्रमोशंस कहां पर ज्यादा है। तो यहां पर सीधे सीधे सिविल सर्विसेज के अंदर आपके प्रमोशन के चांसेस ज्यादा होते हैं और वहां पर ज्यादा एडवांटेज भी है। एज अ सिविल सर्वेंट आप काफी आगे जा सकते हैं, सेक्रेटरीट तक आप बन सकते हैं। बट Defence Services की बात की जाए तो वहां पर यह जरूरी नहीं है कि हर कैंडिडेट, हर ऑफिसर बहुत आगे चला जाएगा। प्रमोशंस होते हैं, प्रमोशंस काफ़ी धीरे भी होते हैं और डिपेंड भी करते हैं बहुत सारी चीज़ों के ऊपर, बट सिविल सर्विसेज के अंदर आपके प्रमोशंस काफ़ी जल्दी भी हो जाते हैं, काफ़ी हाई भी होते हैं और काफ़ी आगे तक आप जा सकते हैं अगर आप बहुत अर्ली एज के अंदर सिविल सर्विसेज को ज्वाइन कर लेते हो। तो प्रमोशंस के मामले में सिविल सर्विसेज जो है वो काफ़ी सेफर साइड पर है। सेफर साइड में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुछ लोगों के लिए प्रमोशन ज़्यादा मैटर करता है, कुछ लोगों के लिए मैटर करता है उनका जॉब, उनका एडवेंचर, कि वो किस जॉब के अंदर जा रहे हैं और वो क्या करना चाहते हैं। आपका वाई बड़ा इंपॉर्टेंट होना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूँ वाई का मतलब ये है कि अगर आप सिविल सर्विसेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्यों करना चाहते हैं, क्या वो सिर्फ एक जॉब है या आप देश की सेवा करना चाहते हैं? और अगर आप आर्म फोर्सेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्या आप सिर्फ उसको एक जॉब की तरह लेते हैं या आपका देश आपके लिए सर्वोपरि है? ये चीज बहुत मैटर करती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए, यहां पर टोटली एडवांटेज मिलता है आर्म फोर्सेस को। आर्म फोर्सेस ज्वाइन करने के बाद आप आर्म फोर्सेस की बहुत सारी अलग-अलग ब्रांचेस के अंदर जा सकते हैं। आर्मी के अंदर आर्मी एविएशन ब्रांच है, इंडियन नेवी के अंदर सबमरीन ब्रांच होती है, बहुत अलग-अलग ब्रांचेस होती है। इसी के साथ साथ आप इंडियन आर्म फोर्सेस के अंदर स्पेशल फोर्सेस को ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि अपने आप में एक अलग अनुभव होता है, जो आपको एक नेक्स्ट लेवल ह्यूमन बना देता है। दुनिया के कुछ सबसे बेहतरीन लोगों में आप शुमार हो जाते हैं इन स्पेशल फोर्सेस को ज्वाइन कर सके। आप इंडियन नेवी के अंदर जाते हैं तो आप मार्कोस को ज्वाइन कर सकते हैं, आप पैरा कमांडो ज्वाइन कर सकते हैं, आप गरुड़ कमांडो ज्वाइन कर सकते हैं। पर सिविल सर्विसेज के अंदर ऐसी कोई भी चीज नहीं होती है, आप अपने डिपार्टमेंट्स के अंदर ही रहते हैं। हाँ, कुछ अलग डिपार्टमेंट्स, कुछ छोटी वैकेंसीज वहां पर निकलती है जिसमें काफी कम वैकेंसीज होती है। जैसे अगर बात की जाए कि ips जो है वो इंटेलिजेंस ब्यूरो के अंदर जा सकते हैं, आईबी को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कुछ चीजें होती है, बट यहां पर जो एडवांटेज होता है वो इंडियन आर्म फोर्सेस को ही है, क्योंकि इंडियन आर्म फोर्सेस में जाके आप बहुत सारी चीजों के अंदर कुछ ना कुछ कर सकते हैं, आपके लिए बहुत सारे दरवाजे खुल जाते हैं, आप स्पोर्ट्स के अंदर जा सकते हैं। मतलब सीधी अगर बात की जाए तो यहां पर totally advantage Indian arm forces क्यों है, क्योंकि इंडियन आर्म फोर्सेस ज्वाइन करने के बाद आप डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। अब आगे बात की जाए पावर की, जो कि सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि सर पावर किसके पास सबसे ज्यादा है। पावर क्या होता है? देखिए, पावर का मतलब ये नहीं होता है कि आप किसी को दबा सकते हैं। पावर का मतलब ये होता है कि आप अपनी शक्ति के द्वारा, अपने साहस के द्वारा किसी कमजोर व्यक्ति को कितना ऊपर उठा सकते हैं और देश को कितना डेवलप कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इंडियन आर्म फोर्सेस की। इंडियन आर्म फोर्सेस में आप जानते हैं आपके पास पावर होता है, बहुत पावर होता है, बट पावर एक एरिया तक लिमिट होता है, एक एरिया तक सीमित होता है। जब आप अपनी सर्विसेज के अंदर होते हैं उस समय पर आप कमांड देते हैं, अपने ट्रुप को कमांड देते हैं, ट्रुप को गाइड करते हैं, लीड करते हैं। आप जंग के दौरान अपने साथियों को लीड करते हैं और उस समय आपके पास काफी पावर होता है। ये मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपके पास पावर नहीं होता, काफी पावर होता है। आप डिसीजंस लेते हैं अर्ली एज के अंदर, ये एक सबसे बड़ी चीज होती है, अर्ली एज के अंदर, काफी छोटी एज के अंदर आप वो डिसीजंस लेते हैं जिन डिसीजंस के ऊपर किसी दूसरे की जिंदगी और आपकी जिंदगी डिपेंड करती है, जो कि एक बहुत बड़ी बात होती है। और पूरी ट्रेनिंग के अंदर आपको इस तरीके से ट्रेन किया जाता है कि आप एक परफेक्ट पर्सन बन जाते हैं, आप गलत डिसीजन लेते ही नहीं है। तो इंडियन आर्म फोर्सेस के अंदर भी पावर है, बट ये एक लिमिटेशन तक होता है, एक लिमिटेड एरिया के अंदर होता है। अब अगर बात की जाए यहाँ पर ias की सिविल सर्विसेज की, तो हम सभी जानते हैं कि सिविल सर्विसेज के जो लोग होते हैं, जो हमारे देश के अंदर सिविल सेवक हैं, वो देश के आंतरिक मुद्दों के ऊपर डिसीजंस ले सकते हैं। अगर बात की जाए, मैं सीधी सीधी बात करूंगा, कोई डीएम है तो डीएम के पास ऑफकोर्स बहुत ज़्यादा पावर होता है, पूरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर वो डिसीजन लेते हैं, डिस्ट्रिक्ट को लेकर डिसीजन लेते हैं। उनका एक डिसीजन इतना पावरफुल होता है कि वो चीज़ों को चेंज भी करवा सकते हैं। मैं समझ रहा हूं कि आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूं। तो ऑब्वियसली जो पावर होता है वो इंटरनल मैटर्स की अगर मैं बात करूं तो सिविल सर्वेंट्स के पास ज्यादा होता है। अगर ips की बात की जाए, आप एज एन एसपी ज्वाइन करते हैं, आगे जाके आप कमिश्नर बनते हैं, एडिशनल कमिश्नर बनते हैं, इन सारी पोस्ट के अंदर भी आपके पास काफी पावर होता है। बट हाँ, आप भी कानून से बंधे हुए ही होते हैं, जैसे कि इंडियन आर्म फोर्सेस के अंदर भी आप कानून से बंधे हुए ही होते हैं। पर अगर पावर की बात की जाए, इंटरनली पावर की बात की जाए, तो इसमें सिविल सर्वेंट्स काफी आगे हैं, क्योंकि देश को डेवलप करने में, इंटरनली देश को डेवलप करने में इनका बहुत बड़ा योगदान होता है। देश से क्राइम को खत्म करना, उसमें भी इनका बहुत बहुत बड़ा योगदान होता है। वहीं अगर हम आर्म फोर्सेस की बात करें तो आर्म फोर्सेस के जितने भी ऑफिसर्स हैं, हमारे सोल्जर्स हैं, आर्म सर्विसेज के अंदर जब आप जाते हैं तो आपका योगदान होता है देश की सरहदों की रक्षा करने में, जो कि बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जब तक आप सरहदों पर हैं, दुश्मन आपके देश पर नजर भी नहीं उठाकर देख सकता है। यह बहुत बड़ी बात होती है। आगे ये सारी चीजें अब आती हैं कि फैसिलिटीज कहां ज्यादा मिलती है, सैलरी अलाउंसेस कहां ज्यादा मिलते हैं। देखिए, यहां पर सीधी सी बात कर ली जाए कि सिविल सर्विसेज के अंदर सैलरी इतनी ज्यादा नहीं होती है। आप एक सिविल सर्वेंट की सैलरी को कंपेयर करेंगे आर्म फोर्सेस के अधिकारी की सैलरी से तो बहुत ज्यादा नहीं होती है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो लगभग सिमिलर ही यहाँ पर होती है। अलाउंसेस की अगर बात की जाए तो अलाउंसेस भी लगभग सेम ही है, बट यहाँ पर थोड़ा ज्यादा एडवांटेज होता है सिविल सर्वेंट्स को। आप अलाउंसेस देखेंगे, जब आप अच्छे अधिकारी बन जाते हैं, आर्म फोर्सेस की भी मैं बात कर रहा हूँ, सिविल सर्वेंट्स की भी बात कर रहा हूँ, तो एज एसपी जब आप ज्वाइन करते हैं, मैं पुलिसिंग की बात करूंगा, एज एसपी बनते ही आपको बैंगलो मिलता है, आपको कई सारे नौकर मिलते हैं, गाड़ी मिलती है, अलाउंसेस मिलते हैं, जो कि सारे दिए जाते हैं। और अलाउंसेस के बारे में भी अगर और डिटेल में बात की जाए तो आप ये पाएंगे कि सिविल सर्वेंट्स इसमें ज़्यादा एडवांटेज में होते हैं, उनके अलाउंसेस काफ़ी ज़्यादा दिए जाते हैं, प्रिविलेज भी उनको काफ़ी ज़्यादा दिया जाता है। ऐसा नहीं है कि आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करने के बाद आपको अलाउंसेस नहीं मिलते हैं, आपको काफ़ी सारे अलाउंसेस मिलते हैं, आपको कैंटीन का कार्ड मिलता है, आपको भी बंगलो मिलता है, आपकी पोजीशन के ऊपर दिया जाता है वो सारी चीज़ें। ये कुछ डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज है जिसे आपको समझना होगा। और इसके अलावा पोस्टिंग के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग कहां पर है, पोस्टिंग के हिसाब से भी चीजों को देखा जाता है। बिकॉज अगर आप किसी होस्टाइल जोन के अंदर है तो वहां पर हो सकता है कि आपका कंफर्ट लेवल थोड़ा सा अलग हो, तो चीजें डिपेंड करती है सिचुएशन के हिसाब से। तो ये वो सारी चीजें थी, बट दोनों सिनेरियोज काफी डिफरेंट है, ये समझिएगा। जब आप आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करते हैं तो आप ये समझते हैं कि आपने अपनी पूरी जिंदगी देश के नाम कर दी है, आप अपनी जान की परवाह भी नहीं करते हैं। आर्म फोर्सेस ज्वाइन करने वाला व्यक्ति कभी ये नहीं सोचता है कि मेरी सैलरी कितनी आएगी। तो एक आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करने वाले व्यक्ति के लिए मैं हमेशा समझता हूं कि सैलरी मैटर नहीं करती है।
उसी तरीके से एक सिविल सर्वेंट के लिए भी, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, बट मोस्टली सिविल सर्वेंट्स देश की सेवा में अपना या देश के को आगे बढ़ाने में अपना योगदान देना चाहते हैं। आज आप देखेंगे सिविल सर्विसेज के अंदर वो सारे लोग आ रहे हैं जो करोड़ों का पैकेज छोड़कर आए हैं, तो वो पैसे के लिए सिविल सर्विसेज के अंदर नहीं आते हैं, वो यहाँ पर आते हैं सिर्फ इस चीज के लिए कि देश के लिए कुछ कर सकें, उस पावर के लिए यहाँ पर आते हैं। तो दोनों ही सर्विसेज के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब ये आप मुझे बताइए कि दोनों सर्विसेज में से बेटर कौन सी है और आप किस सर्विसेज को ज्वाइन करना चाहते हैं, ये आपका डिसीजन है। दोनों का जो मेन मकसद है वो है देश की सेवा में अपना योगदान देना। चलिए मैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपसे मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।